सियासी रण हरियाणा में भी होने जा रहा है। बैटलफील्ड में सियासी पार्टियां अपने अपने मुद्दे लेकर खड़ी है और यहां बीजेपी के सामने तीसरी बार सरकार बनाने की चुनौती है। चुनाव वो अकेले लड़ने जा रही है। हालांकि पिछली बार की अगर बात करें तो जेजेपी के साथ गठबंधन कर सरकार बीजेपी ने बनाई थी, लेकिन वो भी पोस्ट इलेक्शंस अलायंस था, पहले नहीं। फिलहाल नायब सिंह सैनी के हाथों में हरियाणा की कमान है, तो कांग्रेस और आम आदमी पार्टी भी पूरा जोर लगा रही है, लेकिन दोनों साथ चुनाव लड़ने की बात इस बार नहीं हो रही है और इस बात को लेकर शक है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में दोनों पंजाब में अलग अलग लड़े थे। हरियाणा की सभी 90 सीटों पर 1 अक्टूबर को मतदान होगा और 4 अक्टूबर को नतीजों का ऐलान किया जाएगा। जम्मू कश्मीर के साथ साथ हरियाणा के चुनाव पर भी सबकी निगाहें टिकी हुई है, क्योंकि यहां बीजेपी की साख दांव पर जो है। कुछ महीनों पहले हरियाणा में सियासी बदलाव देखने को मिला था, जब नायब सिंह सैनी को बीजेपी ने मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठा दिया। मनोहर लाल खट्टर को लोकसभा चुनाव लड़वाकर केंद्र में मंत्री का पद दिया गया।
भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में तीसरी बार बड़े मैंडेट के साथ सत्ता में आ रही है। हम तीसरी बार हरियाणा में सरकार बना रहे हैं। पिछले दस वर्षों में हमने हरियाणा का बिना भेदभाव के समुचित विकास किया है। मैं आंकड़ों और तथ्यों के साथ जनता के सामने और हरियाणा की विकास यात्रा का ब्यौरा रखूंगा।
इधर विपक्षी पार्टियां भी अपनी अपनी जीत के दावे कर रही है, चाहे कांग्रेस और आम आदमी पार्टी हो या फिर स्थानीय पार्टी इंडियन नेशनल लोकदल, सभी बीजेपी पर एक सुर में हमले बोल रही है, क्योंकि पिछले 10 साल से हरियाणा में बीजेपी की सरकार है। ऐसे में एंटी इनकम्बेंसी का भी खतरा बीजेपी को सता रहा है। हालांकि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस अलग-अलग चुनाव लड़ रही है, इसका फायदा बीजेपी को मिल सकता है।
परमात्मा कुछ न कुछ अरविंद केजरीवाल से हरियाणा में बड़ा करवाना चाहता है। आम आदमी पार्टी बूथ लेवल तक अपने संगठन को मजबूत कर चुकी है। हरियाणा में सबसे बड़ा संगठन आम आदमी पार्टी का है। नब्बे के नब्बे विधानसभा में हम चुनाव लड़ रहे हैं। हमारे सारे हिंदुस्तान की लीडरशिप हरियाणा में आएगी। हरियाणा का लाल अरविंद केजरीवाल हरियाणा के बेटे हैं वो।
भाजपा की विदाई का समय, उसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। दस साल के बाद हरियाणा के लोग अब भाजपा के कुशासन, भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद, बिकते हुए पेपर और गरीब के शोषण से मुक्ति चाहते हैं और एक अक्टूबर जो है वो आज़ादी के पर्व की तरह मनाया जाएगा।
सारी पार्टियां अपनी अपनी जीत के दावे कर रही है, लेकिन हरियाणा की जनता किससे अपना सरदार चुनेगी, इसका पता 4 अक्टूबर को चलेगा। चुनाव की तारीखों का ऐलान 16 अगस्त को जरूर हुआ, लेकिन सभी पार्टियां पहले से ही ग्राउंड पर जोर आजमाइश कर रही हैं। बीजेपी पीएम मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ेगी, ये तय है। मोदी का करिश्माई चेहरा ही वो हरियाणा की जनता के सामने रखने जा रही है। तो उधर कांग्रेस के लिए राहुल गांधी ही स्टार होंगे और आम आदमी पार्टी भी केजरीवाल का मुद्दा उछालकर सहानुभूति बटोरने की कोशिश करती हुई नजर आएगी। हरियाणा में पिछले दिनों सियासी उथल-पुथल देखने को मिली थी, जब अचानक खट्टर को सीएम पद से हटा दिया गया था और नायब सिंह सैनी को मुख्यमंत्री बनाया गया। तो देखना होगा कि क्या बीजेपी हरियाणा में हैट्रिक लगा पाएगी। 4 अक्टूबर को इस सवाल का जवाब मिलेगा।